सो है गाइज, आपके अपने यूट्यूब चैनल Study warriors पे स्वागत है। दोस्तों एसएससी ने ssc gd 2024-25 का करेक्शन विंडो का लिंक दोस्तों एक्टिव कर दिया है, जहां पर जाकर आप यदि आपके एप्लीकेशन फॉर्म में अप्लाई करते वक्त कोई भी गलती हुई है तो वहां से जाकर आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म में करेक्शन कर सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म में क्या-क्या करेक्शन कर सकते हो और आपको जो करेक्शन चार्ज देना पड़ेगा, कितना रुपया चार्ज देना पड़ेगा, क्या सभी कैटेगरी को देना पड़ेगा, सिर्फ एससी, सिर्फ ओबीसी मेल वगैरह को देना पड़ेगा, किन किन को चार्ज यानी देना पड़ेगा, किन किन को नहीं देना पड़ेगा, और दोस्तों आपका जो करेक्शन विंडो है कितने दिन तक का ओपन रहेगा और कौन कौन करेक्शन कर सकता है और कौन कौन करेक्शन नहीं कर सकता है, और दोस्तों आपको करेक्शन करने के लिए कितने अटैम्प्ट दिए जाएंगे। जैसे दोस्तों आपको पता होगा ssc gd 2024-25 का फॉर्म अप्लाई हो रहा था, अब इसका करेक्शन विंडो का डेट यानी लिंक दोस्तों ओपन कर दिया गया है, एक्टिव कर दिया है, जहां पर जाकर आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म में करेक्शन कर सकते हैं। दोस्तों बात करते हैं करेक्शन करने की। करेक्शन दोस्तों आपको पता होगा सबसे पहले ओटीआर होता है आपका, यानी आपका अकाउंट बनता है, वन टाइम रजिस्ट्रेशन होता है। जब आप रजिस्ट्रेशन हो जाता है वहाँ पर जाकर आपको एप्लीकेशन फॉर्म मिलता है, जहाँ पर जाकर आप करेक्शन यानी फॉर्म अप्लाई करते हैं। तो इसमें दोस्तों मैटर करता है कि आपके ओटीआर में गलती हुई है या आपके एप्लीकेशन फॉर्म में गलती हुई है, ठीक है। तो दोस्तों यदि आपके ओटीआर में गलती हुई है तो सबसे पहले आपको अपना ओटीआर करेक्शन करना पड़ेगा, उसके बाद दोस्तों आपको एप्लीकेशन फॉर्म का करेक्शन करना पड़ेगा। लेकिन दोस्तों यदि आपके एप्लीकेशन फॉर्म में ही सिर्फ गलती है तो आपको सिर्फ आपका एप्लीकेशन फॉर्म का ही करेक्शन करना पड़ेगा, ओटीआर का करेक्शन नहीं करना पड़ेगा। ओटीआर में क्या क्या होता है दोस्तों हम आपको दिखाते हैं। सबसे पहले आपको इसकी Official website पे आना है, लिंक हम आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा देंगे। वहाँ पे जैसे क्लिक करोगे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुलेगा जहाँ पर यूजर नेम और पासवर्ड जो आपका होता है ये वाला कैप्चर कोड फिलअप करके आपको अपने अकाउंट को लॉगिन कर लेना है। तो चलिए हम लॉगिन कर लेते हैं पहले। तो दोस्तों जैसे अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड फिलअप करेंगे, यहाँ पर कैप्चर कोड फिलअप करके अपने अकाउंट को लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करते हैं तो वेट कर लेना है। अब दोस्तों जैसे आपका अकाउंट लॉगिन होगा तो यहाँ पर आपका नाम वगैरह सारा दिख जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर आपके दोस्तों राइट साइड में दिख रहा होगा एडिट रजिस्ट्रेशन डिटेल्स, आपको एडिट रजिस्ट्रेशन डिटेल पे क्लिक कर देना है। यदि दोस्तों आपके name, date of birth, address, mobile number, tenth के मार्कशीट और, और डेट ऑफ बर्थ हो गया और एड्रेस हो गया, मदर्स नेम, फादर्स नेम, टेंथ के रोल नंबर हो गया, इन सब में गलती हुई है, आपका आधार कार्ड नंबर में कोई गलती हुई तो आपको सबसे पहले एडिट रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करके अपने जो भी गलती हुई है उसको आपको दोस्तों एडिट कर लेना है, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों इसे पता होगा जब आप रजिस्ट्रेशन करते हैं तीन जो दोस्तों पार्ट में होता है, पहला पर्सनल डिटेल्स, दूसरा एडिशनल डिटेल्स, लास्ट में आपका डिक्लेरेशन होता है, ठीक है। तो अब दोस्तों इसमें मैटर करता है कि आपका किस पार्ट में गलती हुई। जैसे एक एग्जांपल के तौर पे मैं दिखा दूं, यहाँ पर मेरे आधार कार्ड में अगर गलती हुई है तो दोस्तों हम यहाँ पर इस पर ऐसे सीधे से क्लिक करेंगे, यहाँ पर हम अपने आधार कार्ड का एडिट कर देंगे जो भी डिजिट गलती हुई होगा। उसके बाद दोस्तों फिर एकदम नीचे आ जाएंगे।
नीचे आते ही दोस्तों यहाँ पर हम सेव और नेक्स्ट पे क्लिक करके लास्ट में डिक्लेरेशन कर देंगे और हमारा आधार कार्ड का करेक्शन हो जाएगा। अब आपके मैटर करता है आपके किस पार्ट में गलती, नेम, डेट ऑफ बर्थ या आपके मोबाइल नंबर, एड्रेस, जिसमें गलती हुई है सिर्फ आपको वही पार्ट का एडिट करना है, ठीक है, वही आपका सिर्फ एडिट करना है। जब आपका दोस्तों O T R registration edit हो जाए तब आपको दोस्तों बैक आ जाना है, ठीक है। जब दोस्तों बैक आएंगे तो स्क्रॉल करते हुए आपको थोड़ा नीचे आना है। यहाँ पर आपको दोस्तों माई एप्लीकेशन पे क्लिक कर देना है या एप्लीकेशन हिस्ट्री पे। तो यहाँ से दोस्तों आपको आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई किए हैं आपको दिख जाएगा, जैसे पहला वाला ही दिख रहा होगा ssc gd वाला 2024-25। इससे दोस्तों 5 तारीख से आपका दोस्तों फॉर्म अप्लाई होना स्टार्ट हुआ था नवंबर में और 14 दिसंबर इसका लास्ट डेट था। और दोस्तों आपका फॉर्म करेक्शन करने की डेट बात करें 5 नवंबर 2024 से लेकर 7 नवंबर 2000 दोस्तों, यानी आपका 3 दिन, 5 6 7, 3 दिन का आपको इसमें समय दिया जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों याद रखना, यदि आप जब पेमेंट करना तो दोस्तों अगर आपके पास एसबीआई का कार्ड हो तो पेयर, पेमेंट एकदम केयरफुली करना है। नहीं दोस्तों क्या होता है, जब पेमेंट आपका दोस्तों नहीं होता है, पेंडिंग शो हो जाता है, तो उसमें थोड़ा प्रॉब्लम होती है, ठीक है। अब दोस्तों बात करें, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, आप यहाँ पर आपका एप्लीकेशन स्टेटस करके चेक कर लेना कि आपके कोई फॉर्म में गलती तो नहीं दिख रहा है, यहाँ पर आपका शो हो जाएगा, ठीक है। अब एसएससी ने ऐसा कर दिया है कि पहले से इसमें शो हो जाता है कि आपके किस पार्ट में गलती हुई है, यानी फोटो सिग्नेचर को सिर्फ बताता है बस, ठीक है, क्या गलती हुई वो आपके यहाँ पर शो हो जाता है। अगर नहीं हो रहा है, अगर तब भी आपको लग रहा है डाउट है, तो दोस्तों आपको रीअप्लाई कर लेना है, ठीक है, क्योंकि ये मौका बार बार आपको नहीं मिलेगी, इतनी वैकेंसी बार बार नहीं आएगी, ठीक है। अब दोस्तों रीअप्लाई पे वही बंदा क्लिक करेगा, वही कैंडिडेट क्लिक करेगा जिसको रीअप्लाई करना है, ठीक है। चेक करने के लिए आपको रीअप्लाई पे क्लिक नहीं करना है, नहीं दोस्तों ये काउंट हो जाता है, ठीक है, फिर आपका अटेम्प्ट काउंट हो जाता है। वैसे दोस्तों फॉर्म आपका रिजेक्ट नहीं होता है, लेकिन वहाँ पे शो होता है तो आपको एक नर्वसनेस बन जाता है, ठीक है, टेंशन बन जाता है कि हमारा यहाँ पर दूसरा अटैम्प्ट दिखा रहा है, ठीक है। तो आपको यहाँ से स्टेटस चेक कर लेना, अगर आपको लग रहा है सही है तो सही, नहीं दोस्तों आपको रीअप्लाई पे क्लिक करेंगे। अब इसमें दोस्तों आप फोटो, सिग्नेचर और आपका एग्जामिनेशन सेंटर, मीडियम, यानी आप फॉर्म अप्लाई करते वक्त जो जो ऑप्शन खुला था सेम सेम ऑप्शन खुलेगा। और यहाँ पर दोस्तों आपका जो प्रेफरेंस होता है, ठीक है, पोस्ट प्रेफरेंस जो होता है B S F, C R P F, ये भी आप यानी ए टू जेड इसमें आप करेक्शन कर पाएंगे। अब चार्ज की बात करें दोस्तों, आप चाहे एस सी हो, एस टी हो, मेल फीमेल कोई भी हो, आपको पहली बार करेक्शन करेंगे दो सौ रुपये देना पड़ेगा। दूसरी बार जब करेक्शन कर रहे हो, यानी आपको लगता है कि पहली बार में करेक्शन सही से नहीं हुआ, जब दूसरी बार करोगे तो आपको पाँच सौ रुपया देना पड़ेगा। तीसरी बार आपको मौका नहीं देना पड़ेगा, नहीं दिया जाएगा, ठीक है। ये आपको सिर्फ दो ही मौका दिया जाएगा। इससे बेटर होगा, अच्छा होगा कि आप एक ही बार में आप अच्छे से एकदम श्योर होके एकदम केयरफुली, ठीक है, आप करेक्शन कर लें। दोस्तों याद रखना, जिन कैंडिडेट को अप्लाई करना है, रीअप्लाई करना है, वही रीअप्लाई करेंगे, ठीक है। बाकी अदर चेक करने के लिए आपको रीअप्लाई पे क्लिक नहीं करना है, ठीक है। नहीं तो उसमें जब आप एप्लीकेशन स्टेटस यहाँ पे चेक करोगे आपका सेकेंड अटेम्प्ट दिखाने लगेगा।
ठीक। तो अगर अब भी आपके फॉर्म रिअप्लाई करने में कोई प्रॉब्लम आ रही है तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। डेट याद रखना 5 नवंबर 2024 से लेकर 7 नवंबर, 3 दिन आपको इसमें समय दिया जाएगा और आपको एकदम केयरफुली आपके जिस पार्ट में गलती है वही पार्ट का सिर्फ एडिट करना होता है, ठीक है, सारे पार्ट को एडिट नहीं करना होता है। अब इसमें मीडियम वगैरह आपका जैसे होता है ना एग्जामिनेशन मीडियम, लैंग्वेज मीडियम जो होता है, कोई हिंदी चाहता था इंग्लिश हो गया है, या आपका सेंटर या आपका पोस्ट प्रेफरेंस को लेकर कोई भी गलती हुई है तो आप एस लेकर जेड तक करेक्शन कर सकते हो। जिन कैंडिडेट के ओ टी आर में गलती हुई है तो पहले अपना ओ टी आर करेक्शन करेंगे, उसके बाद यहाँ पर आपको रीअप्लाई करेंगे तो यहाँ से आप रीअप्लाई आराम से कर पाएंगे, वो ऑटोमेटिक आपका करेक्शन हो जाता है। जैसे आपको उस पर डेट ऑफ बर्थ गलती हुई है, जब आप ओ टी आर में करोगे तो वहाँ से जब करेक्शन हो जाएगा तो यहाँ पर रीअप्लाई पे क्लिक करोगे तो वो आपका जो करेक्ट करे रहेंगे वो आपको यहाँ पर शो होने लगेगा, तो आप फिर से दोबारा से रिप्लाई कर लेना, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।